सबी पत्रकार साथियों को मेरा नमश्कार जैसा कि आप सब जानते हैं कि दिल्ली सरकार अर्विन केजडिवाल जी की सरकार की सबसे पहली प्रात्मिक्ता पिछले आठ साल से शिक्षा रही है जबसे अर्विन केजडिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री बनी है हर साल दिल्ली के बजट में बजट का 25% हिस्सा एजुकेशन को दिया जाता है ये शायद देश में किसी भी राज्य में नहीं होता दिल्ली के बाद next highest allocation अगर किसी state budget में है तो वो मात्र 14 प्रतिशत की है ये जो शिक्षा में investment हुआ है चाहे वो infrastructure में हो, चाहे वो teachers को world class training देने में हो, चाहे curriculum improve करने में हो उससे बच्चों के results में, उनके IIT, JE के performance में, उनके नए नए innovative ideas में इस improvement का impact दिख रहा है लेकिन दिल्ली सरकार के school छटी class में शुरू होते हैं ये secondary schools हैं और एक बड़ा challenge जो दिल्ली के education system में आता रहा है कि जो बच्चे MCD के school से दिल्ली सरकार के school में 6th में admission लेते हैं उनको basic reading and writing भी नहीं आता तो पिछले 15 साल से MCD का education system इतने बुरे हाल में रहा है कि बच्चे nursery, kg, 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 7 साल की शिक्षा पाने के बाद भी पढ़ना लिखना नहीं सीख पादे लेकिन जब से MCD में भी आमागमी पार्टी की सरकार बनी है तब से MCD में भी education एक high priority बन गई है infrastructure पे basic maintenance पे हमने काम शुरू कर दिया है और अब MCD के school के principals और teachers की world class training का सिलसला हमने शुरू कर दिया देकि अगर हम चाहते हैं कि हमारे दिल्ली के बच्चों को best of best education मिले इसके लिए जरूरी है कि हमें अपने principals को और teachers को best of best training देने की जरूरत है और अगर leadership में और management में best of best training की बात की जाए तो हमारे देश में IIMS के अलावा कोई भी नाम सामने नहीं आता है तो मुझे इस बात की घोशना करते हुए आज खुशी हो रही है कि अब से MCD के भी principals को IIM एहमदाबाद और अन्या IIMS में training के लिए भेजा जाएगा जिस तरह से पिछले आठ साल में दिल्ली सरकार के हर principal ने Indian Institute of Management से leadership और management की training ली है लीडर्शिप और management की coaching ली है उसी तरह से अब MCD के भी हर principal को IIM भेजा जाएगा और वहां से वर्ल्ड क्लास leadership और वर्ल्ड क्लास management की वह training लेके आएगा और हमें पूरा भरोसा है कि अगर एक principal को empower कर दिया जाए एक principal को वर्ल्ड क्लास training दी जाए तो फिर हमारे MCD schools को वर्ल्ड क्लास होने से कोई नहीं रोग सकता जो पहला बैच है trainings का वो 29 जून से शुरू हो रहा है तो 29 जून से MCD schools के 50 principles IIM एमदाबाद जाएंगे और वहां पर IIM एमदाबाद के सारे top professors से school leadership, school management में training लिके आएंगे पिछले आठ सालों में दिल्ली सरकार के स्कूलों में एक शिक्षा करांती आई है और मुझे पूरा भरोसा है कि जैसे जैसे हमारे principles और teachers train होंगे, empower होंगे तो MCD के स्कूलों में भी शिक्षा करांती कोई नहीं रोख सकता और फिर आने वाले तीन चार साल में हम देखेंगे कि पूरी दिल्ली में नर्सरी से लेके 12th स्टैंडर्ड तक एक वर्ल्ड क्लांस education दिल्ली के हर बच्चे को मिलेगा अब मैं चाहती हूं कि हमारी दिल्ली की मेर शेली अब रॉय जी भी अपनी बात रखें सबी पत्रकारों को मेरा नमस्कार और जैसे मानिय शिक्षा मंत्री जी ने आपको ये बताया कि आम आदमी पार्टी की हमेशा से priority education रही है और इसी के मद्दे नजर रखते हुए दिल्ली सरकार के स्कूलों में जो एक क्रांती आई जो एक बड़ा बदलाव दिल्ली की जनता को देखने को मिला अब वैसा ही बदलाव हम लोग नगर निगम में लाने की तयारी में हैं और आपको मालूम है कि नगर निगम करें के जितने भी इक सन्कोम है यह primary education देती है एक से लेके मैं तक ऑर जब एक से रोल होता है वो टीचर्स का होता है और अगर स्कूल चलाने का जो बढ़िया रोल होता है वो प्रिंसिपल्स का रोल होता है अगर हम चाहते हैं कि अगर स्कूल की जो हैड है एचो है से हैड ऑफ दी स्कूल है वह अच्छे तरीके से स्कूल को मैनेज कर सके तो प्रिंसिपल्स करा सके टीचर्स का साथी नय-nay innovative pedagogist को promote कर सके अगर हम हम ये सब चीजे principles or teachers में ला सके तो effective तरीके से जो principle है teachers की performance को भी monitor करेंगी बच्चों की performance को भी monitor करेंगी तो आम आदमी पार्तीने जैसे पहले भी principals प्रिंसिपल्स को आयायम एमदाबाद या बड़े दूसरे इंस्टिटूट्स में भेजा देश से बाहर वेजा अब वैसे ही नगर निगम के जितने भी टीचर्स प्रिंसिपल्स हैं अब हम उनको बाहर भेजने की भी तैयारी करेंगे और जैसे आतिशी जी ने बताया कि 29 ज स्कूल में विजिट किया और देखा नगर निगम के स्कूलों को इंप्रूब करने के लिए टीचर्स अब प्रिंसिपल्स की परफॉर्मेंस को इंप्रूफ करने के लिए हम कैसा डवलाप मिन प्रोग्राम उनके दे सकते थे तो उस सब की तैयारी के बाद आब हम लोग उन की एजुकेशन प्रवाइड करते हैं नगर निगम के स्कूल जो पिछले 15 सालों से बदहाली में थे अब उन स्कूलों में भी बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल सकेगी तो बस हम आपको आज यहीं बताने के लिए हमने गोशना करने के लिए प्रेस कॉंफेंस बुलाई थी कि अब नगर निगम भी तयार है ताकि टीचर्स और प्रिंसिपल्स अच्छे से स्कूल को चला सके ताकि जो वर्ल्ड क्लास एजुकेशन हम लोग देने की कमिटमेंट हम दिल्ली की जनता को MCD में कर चुके हैं अब उस कमिटमेंट की शुरुवात हम लोग कर चुके हैं ध अम MCD के हर प्रिंसिपल को मैंजमेंट और लीडरशिप की च्रेनिंग के लिए भीज़ेंगे वहां पर यह एक से ला है डिली के सरकारी स्कूलों में भी ओवर 3-4 यह हमने सारे प्रिंसिपल्स को आइम्स भीजा है अब M.C.D. में भी सारे प्रिंसिपल्स को जिसे हैड़ स्कूल कहते हैं उनको भी हम भीज़ेंगे पहला बैच 29 जून को आयम एम्दाबाद जा रहा है उसके बाद सिंसलेवार तरीके से चाहे वो आयम एम्दाबाद हो आयम लखनाओ हो आयम कोरी कोड़ हो वहां पे हम अपने प्रिंसिपल्स को भीज़ेंगे पहले बैच में 50 प जी यह एंसीडी के इतिहास में पहली बार है कि एंसीडी के प्रिंसिपल्स को आयम एम्दाबाद जो नंबर वन मैनेजमेंट इंस्टिट्यूट है हमारे पूरे देश का वहां पर भीजा जागा है बिलकुल बिलकुल जाएंगे यह एक हखते का एक्जेक्टिटिव ट्रे जुओ कि ao ave टाली घयम्दाब ऑने ढहले तो 우ο गते है यहां जांगे अका ट्रिंस में के सक्विल्डेशो उगल्जार के इतिह का सकतते कि कुल टेख भीजिक्टित है एक टैनी था पीजिक्ते हमारे बिलकूमें थेति इतिव्चेश इतिंस प theorist को आईते हमारे भीज़ ब